Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So एक गुड न्यूज़ है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में बीए फॉरेन लैंग्वेज के अलग अलग लैंग्वेज में एडमिशन लेने का प्लान कर रहे थे। सो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के तरफ से जो है फाइनली नोटिफिकेशन आपका आ गया है regarding admission to UG courses, और इसमें हम लोग आपके साथ डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे लैंग्वेजेज हैं जिसका एडमिशन आपको जो है जेएनयू में मिलता है, और इसके कट ऑफ के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में। लेकिन अभी आप लोग फॉर्म मत फिल कीजिएगा, क्योंकि जेएनयू की जब आप फॉर्म की बात करते हैं तो आपको एक हो जाता है प्रायोरिटी, तो किस सब्जेक्ट में कैसे प्रायोरिटी डालना है वो सब डिस्कस करेंगे, उसके बाद ही प्रायोरिटी डालिएगा, क्योंकि विदाउट प्रायोरिटी अगर आप अप्लाई करते हैं तो फिर आपको जेएनयू में एडमिशन नहीं मिलेगा। तो सब्जेक्ट वाइज प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। दूसरा हो जाता है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका होता है कि मुझे एडमिशन मिल जाए। सो हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसमें कितने सीट्स हैं और आपका कितना कट ऑफ जो है जा सकता है। तो इस चीज़ की, इस कॉम्बिनेशन के साथ ही जो है आप फिर प्रायोरिटी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपके मार्क्स लो हैं तो फिर किस किस सब्जेक्ट में ऐसा है जहाँ पे सीट्स भी अधिक है और आपके कट ऑफ भी लो जाते हैं, तभी आपका एडमिशन का चांसेस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो उसका प्रायोरिटी किस तरीके से रखना चाहिए वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तीसरा हो जाता है कि defence quota plus deprivation point. Deprivation point बहुत सारे स्टूडेंट को इनके बारे में पता ही नहीं होता है, और किस किस क्राइटेरिया में, किस किस कैटेगरी में डेप्रिवेशन पॉइंट मिलता है, कैसे मिलता है, ये सब कुछ आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। सो, uh, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो आप लोग अप्लाई करने वाले हैं जेएनयू के लिए, तो eight four four eight eight seven eight eight four nine पे आप जो है मैसेज कर सकते हैं, सो that कि इंडिविजुअली हम लोग आपको प्रायोरिटी बता सकें बेस्ड ऑन आपका क्या रिक्वायरमेंट है। आपको अपना मार्क्स शेयर करने हैं इस नंबर पे, सो that हम लोग आपको बता पाएंगे कि हाँ आपको कौन-कौन सी प्रायोरिटी रखनी चाहिए, किस कोर्स में कितनी सीट है, किस में कितना एडमिशन का चांसेस है। डिफेंस कोटा में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसका क्या क्राइटेरिया है, स्पोर्ट्स कोटा में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसका क्या कोटा है, जे एंड के का कोटा हो जाता है, वुमेन फीमेल कैंडिडेट जितनी होती हैं, जितने फीमेल कैंडिडेट होते हैं उनको डेप्रिवेशन पॉइंट कैसे मिलेगा, और ये डिप्रिवेशन पॉइंट के कारण ही आपको बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो एडमिशन उनको मिल पाता है। सो, आप यहाँ पे जैसे ही जेएनयू के पोर्टल पे जाते हैं तो यहाँ पे, अ, न्यू रजिस्ट्रेशन और साइन इन करने के लिए अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर कर दिया है तो फिर आपको जो है फिर आगे कुछ नहीं करना है। सो न्यू रजिस्ट्रेशन में किस तरीके से फॉर्म भरना है, क्योंकि ये हम लोगों ने लास्ट ईयर भी देखा था, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो फॉर्म फिल में गलती कर देते हैं, और गलती करने से क्या होता है कि फिर उनका जो है फॉर्म वेरिफिकेशन नहीं होता, आगे प्रोसेसिंग नहीं होता है। सो, ऐसे जितने कैंडिडेट हैं जिनको फॉर्म फिलिंग में, अ, प्रॉब्लम है या फिर आप चाहते हैं कि एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से आपका फॉर्म फिल किया जाए, तो आपको eight four four eight eight seven eight eight four nine पे मैसेज करना है, सो that exam treasury की तरफ से हंड्रेड परसेंट आपका जो है सारा डिटेल्स के साथ ही एग्ज़ाम फिल फॉर्म फिल किया जाएगा। इसके साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, वो डॉक्यूमेंट्स के चेकलिस्ट आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, क्योंकि अगर आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया तो फिर एडमिशन कैंसिल हो जाता है, आपका एप्लीकेशन कैंसिल हो जाता है और जेएनयू में फिर आप जो है दोबारा रजिस्टर नहीं कर पाते हैं। एक बार रजिस्ट्रेशन कर लिया तो वो हो गया, उसके बाद दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। बहुत बार होता है कि ईमेल आईडी वेरिफिकेशन में आपके कोड नहीं आ रहे हैं क्योंकि आपने गलत ईमेल आईडी डाल दिया है, गलत मोबाइल नंबर डाल दिया है, फिर उसके बाद कोई ऑप्शन ही नहीं होता है चेंज करने का, आपके पास ऑप्शन ही नहीं होता अपनी डिटेल्स को चेंज करने का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जब भी आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आप जो है सही तरीके से करें। इसके बाद बहुत सारे ऐसे जो कैंडिडेट होते हैं, स्टूडेंट होते हैं जो साइबर कैफ़े में जाके जो है फॉर्म फिल करते हैं, तो वहाँ पे हम लोगों ने देखा है कि या तो कैफ़े वाला गलत पासवर्ड डाल दिया या पासवर्ड डाल दिया वो याद ही नहीं है, गलत तरीके से जो है अब पिक्चर अपलोड कर दिया है या फिर आपका सिग्नेचर अपलोड कर दिया, तो वो सारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, फिर कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। सो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना। अगर आप मान लीजिए साइबर कैफ़े में जाके फॉर्म फिल करा रहे हैं, साइबर कैफ़े में क्या होता है कि वो हड़बड़ी में जाके आपके फटाफट फटाफट वो फॉर्म फिल कर देता है, तो वहाँ पे आपको दिक्कत हो जाती है। इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट एग्जाम ट्रेजरी से अपना फॉर्म फिल कराते हैं। तो आप भी इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके बता सकते हैं, फिर एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से आपका नॉट ओनली फॉर्म फिलिंग, किस तरीके से प्रायोरिटी होनी चाहिए, कौन-कौन सा सब्जेक्ट चूज करना चाहिए, क्या लैंग्वेज है, चांसेस है एडमिशन के, वो सब भी बताएंगे। साइबर कैफ़े वाला आपको ये सारी चीज़ें नहीं बता पाएगा। सो फटाफट कॉल कीजिए, मैसेज कीजिए और अपना डिटेल शेयर कीजिए। और जो भी अगर मान लीजिए आप और मोबाइल से फॉर्म फिल नहीं करना है तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एडमिशन रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। So thank you and we wish you all the very best.